नमस्कार साथियों, आज की वीडियो में हम कक्षा ट्वेल्थ विषय बायोलॉजी के राजस्थान बोर्ड परीक्षा में विगत वर्षों में पूछे गए प्रश्नों के बारे में बात करेंगे, जिसको आप शॉर्ट में PYQ कहते हैं। आज के इस वीडियो में हम कक्षा ट्वेल्थ जो बायोलॉजी के तीन चैप्टर है, पहला चैप्टर पुष्प पादपों में लैंगिक जनन जो आपके पाँच अंक का है, दूसरा है मानव जनन जो आपके चार अंक का है, और तीसरा है जो जनन स्वास्थ्य जो आपके दो नंबर का है। इनके इन चैप्टर से अब तक कौन कौन से P Y PYQ question है उनके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो स्टूडेंट फर्स्ट बार इस चैनल पे आए वो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले दिनों में आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं अध्याय एक, पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन। तो उसका पहला क्वेश्चन था, उन्मील व अनुमील परागणी पुष्प में अंतर स्पष्ट कीजिए। ये प्रश्न 2013 में पूछा गया था, जो एक अंक का आया था। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन है, भ्रूण पोष किसे कहते हैं? मुक्त केंद्रीय एवं कोशिकीय भ्रूणपोष का वर्णन कीजिए। ये तीन अंक का पूछा गया था 2013 के अंदर। इसके बाद अगर आगे हम बात करें तो पुष्प पादपों में भ्रूणपोष की सूत्र गुणिता क्या होगी? और अगला क्वेश्चन इससे पूछा गया था कि पराग स्त्री केसर संकेषण को विस्तार से समझाइए। तो 2014 में एक क्वेश्चन एक नंबर का था और एक क्वेश्चन तीन नंबर का था। इसके बाद 2015 में इस चैप्टर से जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो थे, परागकण लंबे समय तक सुरक्षित क्यों रहते हैं? अगला क्वेश्चन उससे पूछा गया कि भ्रूणपोष क्या है, विभिन्न प्रकार के भ्रूणपोषों को समझाइए। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन पूछा गया था, विपुंसन किसे कहते हैं? ये अच्छा क्वेश्चन है, ये आपके रिपीट भी हो सकता है। जो PYQ के माध्यम से हमें ये आइडिया लग जाता है कि इस चैप्टर से कौन कौन से क्वेश्चन है वो बोर्ड एग्जाम में पूछे गए, और इनमें से PYQ में से काफ़ी क्वेश्चन है वो रिपीट आपको आपके पेपर में देखने को मिलते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, पुष्पीय पादपों में निषेचन पथ की घटनाओं के नाम बताइए और भ्रूण परिवर्धन की प्रक्रिया को समझाइए। अगला क्वेश्चन पूछा गया था इससे, मादा युग्मोद्भिद के विकास की क्रिया को समझाते हुए इसका आपको क्या बनाना, चित्र। तो बायोलॉजी के स्टूडेंट हो तो चित्र बनाने के लिए प्रैक्टिस होनी चाहिए। इसके बाद चलते हैं बेटा नेक्स्ट पेज पे। इसकी जो अथवा में जो क्वेश्चन आया था उस साल 2016 के अंदर कि लघु बीजाणुधानी की संरचना को समझाते हुए, जो ये आपकी स्क्रीन पे लघु बीजाणुधानी की संरचना को समझाते हुए इसके विभिन्न स्तरों के कार्य बताइए, विभिन्न परतों को प्रदर्शित करते हुए, विभिन्न परतों को प्रदर्शित करते हुए एक लघु बीजाणुधानी का नामांकित चित्र बनाइए। अगला है, असंगजनन को परिभाषित कीजिए, एक नंबर का 2018 में आया था। अगला, परागण की परिभाषा बताइए, वायु परागण तथा जल परागण को उदाहरण देकर समझाइए। अगला क्वेश्चन, अनिषेक बीजता को परिभाषित कीजिए, प्रति बीजांड की संरचना को सचित्र वर्णन कीजिए। अगला प्रश्न आपसे, पुष्प के चार भागों के नाम बताइए। देखो ये कितना सिंपल और सरल क्वेश्चन आपसे पूछा गया था उस 2000 में, 2020 के अंदर। अगला, कोशिकीय भ्रूणपोष की संरचना का सचित्र वर्णन कीजिए। तो देखो यहाँ पर सचित्र वर्णन कीजिए, यहाँ सचित्र वर्णन कीजिए, तो जो <coughs> बायोलॉजी के पेपर में आपको डायग्राम तो काफ़ी देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन 2022 में जो ऑब्जेक्टिव टाइप पूछा गया था, निम्नलिखित में से परिभ्रूणपोष पाया जाता है, चुकंदर, मटर, मूंगफली और सूरजमुखी। इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट्स करके जरूर बताएंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने, निषेचन पश्च घटना क्या है, पादप भ्रूणपोष की संरचना का वर्णन कीजिए, एक द्विबीजपत्री भ्रूण की संरचना का नामांकित चित्र बनाइए। ये इसके अथवा में जो क्वेश्चन आया था, फ्लोरिकल्चर क्या है, पुंकेसर की संरचना का वर्णन कीजिए, एक पारूपित पुंकेसर का नामांकित चित्र बनाइए। तो बायोलॉजी में तो चित्र के बिना आपका काम चलने वाला नहीं है, और ये चित्र आप तभी बना पाओगे जब आपको इनके अच्छे तरीके से प्रैक्टिस हो। इसके बाद अगला क्वेश्चन था, परागकण को परिभाषित कीजिए, दोहरा निषेचन को समझाइए, निषेचित भ्रूण कोश की संरचना का नामांकित चित्र बनाइए। इसका अथवा में आपको जो क्वेश्चन देखने को मिल सकता है वो है पर निषेचन परागकण को परिभाषित कीजिए। तो ये जो क्वेश्चन आपने देखे थे अभी तक 18 क्वेश्चन, ये आपके बोर्ड एग्जाम 2013 से लेकर 2000 जो आपके 23 तक जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो है, ये चैप्टर नंबर 1 के थे। अब हम चलते हैं चैप्टर नंबर 2 के, जो आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। अगला जो चैप्टर नंबर 2 है मानव जनन, जो 4 अंक का है। और सबसे बड़ी बात आपको एक भी याद रखनी है कि इस चैप्टर से आपको एक दीर्घ उत्तरीय प्रश्न अर्थात लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन देखने को मिलेगा। इसका पहला क्वेश्चन आपके है, अंडोत्सर्ग को परिभाषित कीजिए। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, यदि पीत पीत पिंड निष्क्रिय हो जाए तो भ्रूण परिवर्धन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, कारण सहित आपको इसको समझाना है। प्रथम स्तन्य क्या है, एक नंबर का, मानव में यौनारंभ के पश्चात होने वाली लैंगिक जनन की 4 घटनाओं के नाम लिखिए। अगला, मानव में लिंग निर्धारण की क्रियाविधि को समझाइए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिल्कुल आ सकता है इस प्रकार का क्वेश्चन। स्टेम कोशिका क्या है?
यदि एक शुक्राणु का अग्रपिंडक क्षतिग्रस्त हो जाता है तो इससे कौन सी क्रिया प्रभावित होती है, क्यों? इस प्रकार के क्वेश्चन भी आपको घुमा के पूछ सकता है। अगला, सहगर्भता के उत्तरदायी अवधि में, सहगर्भता के उत्तरदायी अवधि में अंडाशय द्वारा स्रावित हार्मोनों के नाम लिखिए। इसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा गया था, शुक्र जनन प्रक्रिया को विस्तार से समझाइए। तो प्रश्न कहता है कि शुक्र जनन प्रक्रिया को विस्तार से समझाइए। अगला क्वेश्चन है, खींच की उपयोगिता बताइए। फिर वापस से शुक्र जनन अगला क्वेश्चन आ गया था कि शुक्र जनन किसे कहते हैं? शुक्र जनन की क्रिया का आरेखीय निरूपण कीजिए, आरेखीय निरूपण कीजिए। अब चलते हैं अगले वाले पेज पे। अब देखो अगला वाला क्वेश्चन आपके सामने, गोनेडोट्रोपिन हार्मोन का नाम लिखिए। यह हार्मोन का नाम अगर आपको आता है तो आप चाहे तो कमेंट्स में बता सकते हैं। इसके बाद अगले क्वेश्चन की तरफ आगे चलते हैं। भ्रूण के अंतरारोपण, अंतरोपण, भ्रूण के अंतरोपण के पश्चात यदि अपरा का निर्माण नहीं होता है तो भ्रूण परिवर्धन पर पड़ने वाले प्रभावों को समझाइए। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, नवजात शिशु के लिए माँ का दूध बहुत आवश्यक होता है, कारण से समझाइए। इसका आंसर तो मुझे लगता है सबको आना चाहिए। अगला है, रोपण को समझाइए। क्वेश्चन क्या है? रोपण को समझाइए। इसके बाद जो अगला वाला क्वेश्चन है, हार्मोन का नाम लिखिए। हार्मोन का नाम लिखिए जो कार्पस ल्यूटियम के परिवर्धन को प्रेरित करता है, सॉरी कॉर्पस ल्यूटियम के परिवर्तन को प्रेरित करता है। कॉर्पस ल्यूटियम के क्षतिग्रस्त होने पर उत्पन्न प्रभावों को समझाइए। अगला क्वेश्चन है, मानव शुक्राणु की संरचना का वर्णन कीजिए। मानव शुक्राणु की संरचना का वर्णन कीजिए। अगला क्वेश्चन है, इसके अंदर तीन क्वेश्चन पूछे गए थे अठारहवां में कि नर जनन तंत्र का नामांकित चित्र बनाइए, वृषण की संरचना समझाइए और सर्टोली कोशिका के दो कार्य लिखिए। तो क्वेश्चन नंबर अठारह के अंदर तीन क्वेश्चन कौन कौन से पूछे गए थे कि एक तो नर जनन तंत्र का नामांकित चित्र बनाइए, दूसरा वृषण की संरचना समझाइए, तीसरा सर्टोली कोशिका के दो कार्य लिखिए। इसके बाद चलते अगले क्वेश्चन पे, गैस्टुला वहन को समझाइए और अगर क्लीनिंग किसे कहते हैं, मानव की भ्रूणी अवस्था में तृतीय से छठे सप्ताह के गर्भकाल में कौन से अंगों का निर्माण होता है। इसके बाद 2023 में से जो क्वेश्चन आया था कि स्त्री जनन तंत्र के तीन भागों के नाम और उनके कार्य लिखिए। अगला प्रश्न है, अपरा द्वारा स्रावित अपरा द्वारा स्रावित तीन हार्मोनों के नाम बताइए। अपरा द्वारा स्रावित तीन हार्मोनों के नाम बताइए। तो ये आपके चैप्टर नंबर दो जो मानव जनन था, चैप्टर नंबर दो मानव जनन ह्यूमन रिप्रोडक्शन के जो PYQ क्वेश्चन था, मैंने पहले भी कहा कि PYQ का मतलब ये होता है कि पहले आप एक बार चैप्टर को कम्प्लीटली पढ़ लीजिए, फिर उसके PYQ क्वेश्चन का मिलान कीजिए, जिससे आपको ये आइडिया लग जाएगा कि इसमें से कितने क्वेश्चन आपको आते हैं और कितने नहीं आते। अब चलते हैं बेटा चैप्टर नंबर तीन की तरफ, जो केवल दो अंक का है, लेकिन इससे एक तो आपको जो चैप्टर नंबर जो तीन है जनन स्वास्थ्य वो दो अंक का, तो इससे एक क्वेश्चन तो आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन देखने को मिलेगा जो आधा अंक का होगा, और दूसरा क्वेश्चन है वो आपको इससे लघुत्तरात्मक प्रश्न देखने को मिलेगा जो होगा डेढ़ नंबर का। तो इस प्रकार से मिला के इसके दो नंबर होते हैं। अब जब हम बात करें, एक स्त्री जिस जिसे आगे गर्भ गर्भावस्था नहीं चाहिए वह किस विधि को अपनाएंगी और क्यों? अगला क्वेश्चन दूसरा, यदि पुरुष नसबंदी करते समय चिकित्सक दाएं तरफ की शुक्रवाहक को बांधना भूल जाता है तो बंध्यकरण पर क्या प्रभाव पड़ेगा? देखो प्रश्न है वो बायोलॉजी में आपको सीधे न मिलकर जो टॉपिक से रिलेटेड है उसको घुमाकर पूछे गए हैं, तो थोड़ा सा इसमें आपको आपका जो दिमाग है वो आपको यहाँ काम में यूज लेना पड़ेगा। अगला है, आप बंध्य दंपतियों को संतान सुख प्राप्त करने हेतु कौन से सुझाव देना उचित समझेंगे? अगला है, गर्भ निरोधक की किसी एक प्राकृतिक विधि का नाम बताइए। गर्भ निरोधक की किसी एक प्राकृतिक विधि का नाम बताइए। अगला है, पात्र निषेचन की उपयोगिता बताइए। पात्र निषेचन की उपयोगिता बताइए। अगला है, I V F, I V F का पूरा नाम लिखिए। तो जल्दी से जिन जिन बच्चों को इसका पूरा नाम आता है वो कमेंट्स में बता सकता है। अगला है, किसी एक अंतर्गर्भाशयी युक्ति का नाम बताइए। किसी एक अंतर्गर्भाशयी युक्ति का नाम बताइए। इसके बाद अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। यौन संचारित रोग किसे कहते हैं? इन संक्रमणों से इन संक्रमण से मुक्त रहने के लिए किन नियमों का पालन करना चाहिए? 2018 में क्वेश्चन आया था। अगला 2022 में जो क्वेश्चन पूछा गया था, किन्हीं तीन गर्भ निरोधक साधनों के नाम बताइए। किन्हीं तीन गर्भ निरोधक साधनों के नाम बताइए। अगला 2022 जनसंख्या वृद्धि स्फोट का कारण समझाइए।
अगला क्वेश्चन है जी I F T का पूरा नाम लिखिए। तो बेटा बायोलॉजी में काफ़ी शॉर्ट टर्म्स है और उन शॉर्ट टर्म में से एक या दो नंबर के क्वेश्चन आपको फुल नाम लिखने से ज़रूर आपको मिलेंगे। तो 2023 में क्वेश्चन था जी आई जी I F T का पूरा नाम लिखिए। क्वेश्चन नंबर बारह, यौवन संचारित रोग का उदाहरण नहीं है, सुजाक, सिफिलिस, क्लेमेडिया, कैंसर। तो इसका आंसर आप जल्दी से कमेंट्स में बताओगे। तो यहाँ हमने बात की है चैप्टर नंबर एक से लेकर कि कौन से से कि चैप्टर नंबर एक से लेकर चैप्टर नंबर तीन तक के PYQ क्वेश्चनों की हमने बात की है। और जैसे ही अगले वाले चैप्टरों के PYQ question ready होंगे जल्दी हम आपके लिए लेकर आएंगे। और अभी तक अगर आपने चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर दें, जिससे आने वाले दिनों में आपको आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड जो वीडियो का नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले प्राप्त हो सके। इसी के साथ हम इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं।